आप सभी का फिर से स्वागत है Upadhyayns Education के अंदर और ये है second video of the first chapter जो कि नाम है, जिसका नाम है the importance of ancient Indian history. जहाँ पर फर्स्ट वीडियो के अंदर हमने बात की थी बेसिस के बारे में, टाइमलाइन, सेंचुरी, कैलेंडर्स, इन सारी चीज़ों के बारे में बात की। हमने ये भी देखा था कि प्री हिस्ट्री, प्रोटो हिस्ट्री में क्या अंतर है, क्या होता है प्रोटो हिस्ट्री। और यहाँ पर पिछले वीडियो के अंदर एक पॉइंट थोड़ा सा मिस हो गया था कि जब इंडस वैली सिविलाइजेशन चल रही थी तो उससे पहले हमारे पास आया था चैल्कोलिथिक एज, ठीक है। यहाँ पर समझा देते हैं, छोटा सा टॉपिक है। उससे पहले जब इंडस वैली सिविलाइजेशन चल रही थी, आईवीसी, जो कि एक प्रोटो हिस्ट्री का पार्ट है, और ये क्यों होता है अगर आपने पहली वाली वीडियो नहीं देखी है तो जाकर देख लीजिए, और अगर देख ली है तो यहाँ पर कमेंट कर दीजिए, ठीक है। और जो इससे पहले जो एज चल रहा था या फिर पीरियड जो चल रहा था वो तो हमारे पास चैल्कोलिथिक, ठीक है, ये क्या हो गया, चैल्कोलिथिक चल रहा था। अब इसके अंदर हमने बात की थी, लिथिक का मतलब होता है स्टेन और स्टोन, और चैल्को का मतलब होता है कॉपर, जहाँ पर कॉपर प्लस स्टोन एज चल रहा था, ठीक है। लेकिन आईवीसी के अंदर मैं ये बात बताना भूल गई कि यहाँ पर ब्रोंज चल रहा था, यानी कह लो कि ब्रोंज एज चल रहा था, ठीक है। आईवीसी जब इंडस वैली सिविलाइजेशन चल रही थी, हड़प्पन सिविलाइजेशन जब हुआ था, उस वक्त हमारे पास कॉपर से ब्रोंज पे आ गए थे। और अगर किसी बच्चे ने क्लास इलेवन सॉरी क्लास टेंथ तक की साइंस पढ़ी है तो उसे ये पता होगा कि एक ब्रोंज जो होता है ना वो एक एलॉय होता है जो कि कॉपर और टिन के मिश्रण से बना होता है। यानी कि ये एक बात ध्यान से समझ में आ रही होगी कि जब इंडस वैली सिविलाइजेशन चल रही थी ना तो हमारा देश बहुत आगे निकल चुका था, क्योंकि उससे पता था कि कैसे करके दो चीज़ों को मिलाकर एक तीसरी वस्तु बनाई जा सकती है, जो कि यहाँ पर इन लोगों ने बताई और यहाँ पर ब्रोंज का इस्तेमाल बहुत ही हाई लेवल पे किया। बस ये छोटी सी बात थी, ये पिछली वीडियो में बताना भूल गई थी और इस वीडियो के अंदर समझा दी गई है। ओके, आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर अब बात करेंगे वैदिक एज के बारे में। वैदिक एज कब से कब तक चला था? तो 1500 बीसी से लेकर 600 बीसी तक चला था, जिसके अंदर दो पार्ट्स आए थे, एक तो था लेटर वैदिक एज और एक था अर्ली। देखो, जब लेटर वैदिक एज चल रहा था और जब अर्ली वेद चल रहा था, जब अर्ली वैदिक एज चल रहा था तो उस वक्त हमने ऋग्वेद के बारे में चर्चा की है, वहाँ पर लिखा है। और कैसे लिखा है? लिखा है कि वह सुना है, बाद में जाकर लिखा है। इन सारे सवालों के जवाब आपको जब ये चैप्टर आएगा या फिर कह लो जब थर्ड चैप्टर आएगा तब के अंदर ही अच्छे से मिलने वाला है। अभी बस ओवरव्यू दे रहा हूँ कि हम लोग पढ़ते क्यों हैं Ancient History, पढ़ने की वजह क्या है। आज से दो तीन और दिन के अंदर जो भी वीडियोस आएंगे, जो भी लेक्चर्स आएंगे, वो सब बस आपकी अभी एक बेस, कहते हैं ना बुनियाद अभी मजबूत करो, तो अभी बुनियाद मजबूत करेंगे। उसके बाद फिर पढ़ना शुरू करेंगे कि Ancient History के अंदर एक्चुअली क्या क्या है। ये जो भी मैंने बातें की इससे पहले वाली वीडियोस के अंदर जो भी मैंने बातें की थी चैल्कोलिथिक पीरियड या फिर मेसोलिथिक पीरियड, ये सारी चीज़ों के बारे में डिटेल में एक एक वीडियो आने वाली है। लेकिन उससे जाने से पहले कुछ ओवरव्यू तो हो जाए कि पढ़ने क्या वाले हैं, क्यों पढ़ने वाले हैं, तो वही ये सारी चीज़ें हैं। ओके, सो वैदिक एज जब चल रहा था तो ये 1500 से लेकर 600 बीसी तक चला था। लेकिन इस वक्त अभी तक हमारे पास जब आईवीसी आया यानी कि इंडस वैली सिविलाइजेशन, तो यहाँ पर ब्रोंज एज चल रही थी, ठीक है। और इससे पहले हमारे पास कॉपर एज चल रही थी। अब इसके अंदर हमारे पास आयरन एज चलना शुरू हो गई, ठीक है। सो फर्स्ट टाइम आयरन कब इस किस वक्त आया था? तो वैदिक एज के अंदर फर्स्ट टाइम आयरन आया था। उसके बाद फिर हमारे पास है महाजनपदास, जो कि 600 बीसी ऑनवर्ड शुरू हो गए थे, यानी कि यहाँ पर महाजनपदास के अंदर सिक्सटीन ग्रेट किंगडम्स आए थे, ठीक है, सोलह मुख्य राज्य आए थे, इसे कहते हैं महाजनपदास, ठीक है। और इसी के पार्ट्स कुछ यहाँ पर हैं, कुछ बहुत ज़्यादा डिटेल में चर्चा करेंगे जब ये चैप्टर्स आएंगे तब, अभी तो बस ओवरव्यू हो रहा है। जैसे कि हमारे पास आया था मौर्यन एज, ठीक है, उसके बाद फिर हमारे पास गुप्ता एज आया था। ये कहाँ से कहाँ तक चला था, तो ये चला था थ्री हंड्रेड तक चला था, ठीक है, थ्री हंड्रेड से लेकर थ्री हंड्रेड बी सी से लेकर ये सिक्स या फिर फोर, शायद सिक्स, सिक्स हंड्रेड एडी तक चला था, ठीक है, ये गुप्ता एज। और इससे पहले हमारे जो मौर्यन एम्पायर था ये हमारे पास two hundred thirty one B C से लेकर फिर वन हंड्रेड एट्टी एडी तक, सॉरी वन हंड्रेड एट्टी एडी तक चला था। उसके बाद फिर इसके अंदर पोस्ट मौर्यन एज भी आया था। उसके बाद फिर हमारे पास गुप्ता एज है जो यहाँ से लेकर वहाँ तक चला था। क्या ये सारे पॉइंट्स क्लियर है? उसके बाद एक्चुअली अभी आपको ना ज़्यादा स्ट्रेस मत दो इन सारे डेट्स के ऊपर, आपको अभी फ़िलहाल उतना ज्ञान नहीं लेना है। अब बस ये समझो कि हमारे पास महाजनपद ऐसे जिसके अंदर दो बहुत ज़्यादा मुख्य जो किंगडम्स जिनके बारे में फ़िलहाल के लिए चर्चा करेंगे वो है मौर्यन एम्पायर, फिर गुप्ता एम्पायर। उसके बाद फिर एक टॉपिक आता है जिसे बोलते हैं हम लोग हिस्टोग्राफी। हिस्टोग्राफी क्या होती है? जब भी हम हिस्ट्री पढ़ते हैं तो हिस्ट्री पढ़ने में हमें दो चीज़ें मिलती हैं। पहली चीज़ें होती हैं कि एक होता है हमारे पास आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस मिलते हैं, फिर दूसरे होते हैं हमारे पास लिटरली एविडेंसेस मिलते हैं, ठीक है, या फिर कह लो लिटरेरी सोर्सेस मिलते हैं। जब इन दोनों को हम जोड़ देते हैं तो फिर हमें समझ में आता है कि अच्छा किसी जगह का इतिहास ऐसा था, ये था, ये सारी चीज़ें हुई थी। तो इसी हिस्ट्री की पढ़ने की जो आर्ट है ना, यानी कि आर्ट ऑफ राइटिंग हिस्ट्री, उसे हम कहते हैं हिस्टोग्राफी, ठीक है, पॉइंट क्लियर है। अब यहाँ तक जो भी हमने बात किया ये बस ओवरव्यू था। अब यहाँ से जब अब जैसे बोलते हैं ना कि गोता लगाएंगे अब इस चैप्टर के अंदर, तो वहीं गोता लगाना शुरू करते हैं। हम बात करें कि डेवलपमेंट ऑफ कल्चर हमारे India के अंदर पहले कैसा था और कैसे हुआ। तो डेवलपमेंट ऑफ कल्चर के जो कल्चर होता है ना हमारा India का, वो अभी भी और पहले भी सिर्फ एक जैसा नहीं था, कांस्टेंट नहीं था, उसके अंदर बहुत ज़्यादा चीज़ें मिली हुई थी। जैसे कि अब हमारे पास सबसे पहले तो इंडो ग्रीक्स थे, ठीक है, इंडो ग्रीक्स आए थे, उन लोगों ने हमें अपना कुछ कल्चर दिया। फिर हमारे पास ईरानियंस आए थे, ठीक है, उन लोगों ने हमें कुछ कल्चर दिया। और फिर कुछ कहते हैं कि आर्यंस कहीं और से आए थे, कुछ कहते हैं कि आर्यंस तो यहीं के थे। तो इन लोगों ने अब आए थे या फिर यहीं के थे, इसके ऊपर भी चर्चा बहुत विस्तार में होंगे, फिर आपको पूरा जो सच है वो पता चलेगा। और साथ ही साथ जब ये लोग आए थे, चाहे ईरानियंस आए या फिर इंडो ग्रीक्स आए, चाहे अरबिक लोग हैं, वो कोई लोग भी आए थे ना, तो हमारे India के अंदर कुछ चीज़ें लेते थे हमसे, कॉटन बहुत अच्छे तरीके से लेते थे और उसके बदले हमें कुछ चीज़ें देकर जाते थे। तो इन्होंने जो दिया वो हमारे कल्चर, मतलब कल्चर के साथ हमें अच्छा लगा कि उनके पास ये चीज़ अच्छी लगी। तो हम सोचते हैं ना, जैसे मान लो आप गए अपने किसी बड़े भाई या फिर किसी दोस्त के घर में, वहाँ पर जाकर देखे तो घर बहुत अच्छा लगा, साफ़ सुथरा लगा, या फिर उसके अंदर कुछ ऐसी ऐसी चीज़ें थी जो कि आपको लगे कि ये हमारे घर में भी होगी तो भी अच्छी होंगी। तो वैसे ही लेन देन होता रहा, दूसरे दूसरे नेशन से लोग हमारे पास आते थे, कुछ चीज़ें हमारी लेकर जाते थे, संस्कृतियाँ कुछ हमारी वहाँ गई, कुछ उनके हमारे पास आई। तो ये सारी चीज़ें मिलती, मेल बात के, जो मिल बांट के रहते होते हैं ना, तो वैसे हम लोग मिल बांट के रहते थे। तो इससे हमारे पास कल्चर में डेवलपमेंट हुआ। अगर देखो अब चाइना की बात किया जाए तो चाइना सबको अपने मतलब सब चीज़ों से कट के रहता है, अपने आप को बस एक संकीर्ण कर चुका है, तो वो उसके पास वैरायटी ऑफ कल्चर नहीं है। लेकिन वही India देखो सबके साथ मिलता जुलता है। India जैसे बहुत सारे देश हैं जो कि सभी देश देशों के साथ मिलते जुलते हैं, तो उनके पास अलग अलग डेवलप कल्चर्स हैं, वो उनके पास ये भी है वो भी है, वैरायटीज़ है। तो जब तक आप लोगों से मिलोगे नहीं तब तक आपके पास वैरायटीज़ नहीं आएंगी, वही बात है। तो India हमेशा से मिलता जुलता रह चुका है, तो उसके पास डेवलपमेंट है कल्चर्स का, बहुत अलग अलग तरीके के कल्चर्स हैं। फिर हम इंटरेक्शन के बारे में बात करते हैं। इंटरेक्शन किसका, जैसे देखो अगर बात यही की जाए आर्यंस की, ठीक है, आर्यंस की अगर बात की जाए तो इन लोगों ने दो चीज़ों के बारे में चर्चा की है। पहला द्रविड़ के बारे में, ठीक है, जिसे आज नॉर्थ भी कहते हैं, उसके बाद फिर तमिल लोग, ठीक है, तमिल के बारे में बात की है। तो यानी कि हम लोग समझ सकते हैं कि नॉर्थ का और जो साउथ है, इन दोनों का जो संगम होता है ना, इंटरेक्शन, ठीक है, इसके बारे में भी बात की गई है हमारे पास्ट के अंदर कि द्रविड़ और तमिल, इन दोनों का संगम लिटरेचर के अंदर भी आया है। संगम जो एक वीडियो भी मैंने बना रखी है, अगर टाइम हो तो देख लो, वरना इंतज़ार करो, ये वीडियो भी आएगी, मतलब इस चैप्टर तक भी पहुंचेंगे, संगम एज तक भी हम लोगों को जाना है। तो यहाँ पर बेसिकली ये कहना कहना चाहते हैं कि इंटरेक्शन होता है, ऐसा नहीं है कि नॉर्थ एकदम कट के रहता है, साउथ एकदम कट के रहता है, दोनों के बीच में बहुत ज़्यादा मेल मिलाप है, दोनों एक अच्छे खासे देश के मतलब अच्छे खासे तरीके से रहते हैं, अभी भी दिख रहा होगा, और पहले भी रहते थे। यही प्रूव करना है कि पहले भी ये जो कल्चर था ना कि नॉर्थ साउथ, ये दोनों हमेशा से थे और हमेशा रहेंगे, अभी भी हैं। तो जब भी थे, जहाँ भी थे, जिस वक्त भी थे, हमेशा प्यार से ही थे। फिर रिलीजन की बात करें तो ऐसा तो है नहीं कि India के अंदर सिर्फ और सिर्फ एक ही कल्चर था। जैसे अभी मैंने बोला कि इंडो ग्रीक्स आते थे, ईरानियंस आए थे, आर्यंस अगर आए थे तो ठीक, नहीं आए थे तो यहीं के थे। तो उन सब के कारण हम लोगों को कल्चर मिला, हमें दूसरा दूसरा रिलीजन मिला। तो India के पास हमेशा से अपना सिर्फ और सिर्फ कभी भी एक ही रिलीजन नहीं था। इसके पास एक तो हिंदुज़म था, ठीक है, हिंदू धर्म था, सनातन धर्म। उसके बाद फिर हमारे पास बुद्धिज़्म भी था, ठीक है, फिर हमारे पास जैनिज़्म भी था, ठीक है। उसके बाद फिर हमारे पास बीच में इस्लामिक रिलीजन भी आ गया, तो उससे भी हमें कोई आपत्ति नहीं है, हमें किसी भी धर्म से कोई आपत्ति नहीं है, क्योंकि इसे हमेशा से पता है, India को हमेशा से पता है कि ये सिर्फ ऐसा तो कोई देश है नहीं कि जिसके पास सिर्फ और सिर्फ एक ही रिलीजन हो। इसके पास वेरियस रिलीजन्स थे, वेरियस कल्चर्स थे, और इसकी खूबियाँ हैं, इसकी खामियाँ नहीं, इसकी खूबी है। फिर नाम की बात करें कि इस भारत का नाम भारत क्यों पड़ा, अगर आपने आर्टिकल वन पढ़ा हो तो वो कहता है कि India का नाम India भी हो सकता है और भारत भी हो सकता है, यानी कि दोनों रहे, दोनों में से किसी को भी कोई आपत्ति नहीं है। आप India भी लिख सकते हो, भारत भी लिख सकते हो, कोई आपत्ति नहीं है। लेकिन ये तो आज की बात है। एक ज़माना ऐसा था जब इसे आर्यव्रत भी कहते थे, ठीक है, और एक ज़माना ऐसा था जब इसे भारतवंश भी कहते थे। और एक पॉइंट ऐसा, किसी को अगर ये भी पॉइंट छूट रहा होगा कि हम लोग इसे हिंदुस्तान क्यों कहते हैं, ठीक है, और फिर इसे जम्बूद्वीप भी कहते थे। अब इतने सारे नाम, लेकिन इन सब का अर्थ क्या होता है ये भी समझते हैं। देखो जम्बूद्वीप से शुरुआत करते हैं। जम्बूद्वीप यानी कि वो रीजन जो कि पूरा का पूरा एशियन कंटिनेंट हो, एशियन कंटिनेंट, ठीक है, सिर्फ और सिर्फ India नहीं, पूरा का पूरा एशियन कंटिनेंट, चाइना वगैरह सब लेकर, तो उसको हम कहते हैं समूह में पहले कहते थे कि जम्बूद्वीप कहते थे, ठीक है, यानी कि इस पूरे एशिया को क्या बोलते थे, जम्बूद्वीप कहते थे। हिंदुस्तान की अगर बात करें तो कि हिंदू कह लो, हिंदू राज्य, हिंदुस्तान नहीं, जैसे सिंधु एरिया होता है ना, सिंधु घाटी वाला, इंडस वैली सिविलाइजेशन को हम लोग सिंधु घाटी भी कहते हैं। तो हिंदुस्तान या फिर हिंदू वाला ये टर्म कहाँ से आया? ये आया हमारे पास अरबिक लोगों की वजह से, ठीक है। कैसे आया अरबिक लोगों की वजह से? देखो तो India के अंदर हमेशा से कॉटन अच्छी खासी रेश पे था, और साथ ही साथ उस वक्त हमारे पास आर्यव्रत जी भी थे, ठीक है, आर्यभट्ट जी। तो उन्होंने हमारे यहाँ से दो जो अरबिक लोग थे वो दो चीज़ें लेकर गए। पहले तो कॉटन बहुत ज़्यादा मात्रा में कॉटन लेकर गए, और दूसरा इन लोगों ने आर्यव्रत, आर्यभट्ट जो थे उनका नर्मल सिस्टम भी लेकर गए, ठीक है। चोरी नहीं किया, ऐसा कोई नहीं बोल रहा है, जीरो से लेकर नाइन तक का चोरी नहीं किया, मतलब लेन देन होती थी, मिल बांट भाईचारा। आपको कोई नई चीज़ मिली है तो आप दूसरों को बांटना ज़रूर चाहोगे, आपके पास अगर कोई ज्ञान आया है तो आप चाहोगे कि दूसरे तक भी पहुँचे, ठीक है, तभी ज्ञान बांटने से बढ़ता है। तो इन्होंने बोला कि वो एरिया जो कि सिंधु घाटी के करीब है, सिंधु यानी इंदस, ठीक है, इंदस रिवर को हम कहते हैं सिंधु, ठीक है, सी एस आई सिंधु, ठीक है। तो वो एरिया जो कि सिंधु घाटी की तरफ है उसे हम बोलेंगे सिंधु। तो आप बोलो कि ये तो सिंधु हुआ ना, फिर हिंदू क्यों? तो होता ही है कि अरबिक लोग ना उस समय स नहीं बोलते थे, वो ह बोलते थे, तो उन्होंने सिंधु को बना दिया हिंदू, और इस वजह से ये हिंदुस्तान हुआ, या फिर कह लो हिंदू घाटी हो गई, ठीक है, मतलब सिंधु घाटी हुई, हिंदू घाटी नहीं, सिंधु, सिंधु घाटी हो गई, ठीक है। ये पॉइंट क्लियर हुआ। अब फिर आर्यव्रत क्यों हुआ? आर्यव्रत क्योंकि यहाँ पे आर्यंस रहते थे, इस वजह से आर्यव्रत हो गया। उसके बाद फिर भारतवंश क्यों हुआ? क्योंकि एक ऋग्वेद के अंदर इसका वर्णन किया गया है। एक ट्राइब था पीपल का जिनका नाम था भारत, ठीक है, भरत, भारत। तो वो लोग जो कि भारत, मतलब भारत वाले लोग जिस राज्य में रहते थे उसे हम कहते थे भारतवंश। वैसे जैसे कि आर्यव्रत जो आर्यंस हैं वो जिस राज्य में रहते हैं उसे हम लोग अगर आर्यव्रत, आर्यव्रत कह सकते हैं, तो वैसे इनको भारतव्रत, भारतवंश भी कह सकते हैं। अब ज्योग्राफी के ऊपर नज़र डालें कि पहले India की ज्योग्राफी कैसे थी, तो India की ज्योग्राफी जो थी ना वो हिमालय से लेकर कहाँ तक, पूरे समुद्री इलाके तक, नीचे तक फैला हुआ था। और एक और टर्म है कि जो राजा या फिर जो उसकी जो भी डायनेस्टी है, अगर उसने पूरा का पूरा एरिया कैप्चर कर लिया तो हम उसे बोलते हैं उसे हम कहते हैं चक्रवर्ती, ठीक है। और कहा जाता है कि आज तक सिर्फ और सिर्फ एक ही चक्रवर्ती हुए हैं, वो है मौर्य समाज, ठीक है, मौर्य साम्राज्य वाले। और कहीं कहीं पर ये भी लिखा गया कि जो गुप्ता डायनेस्टी थी, गुप्ता साम्राज्य, वो भी कहती है, क्लेम करती है कि हम भी साउथ तक फैले थे, नीचे तक गए थे, लेकिन इसके कुछ एविडेंसेस नहीं मिले हैं। और जहाँ तक कि आपको पता है कि जैसे हिस्ट्री वैसे कानून, जब तक प्रूफ नहीं तब तक हम मानेंगे नहीं, इसलिए प्रूफ के साथ मौर्यंस आते हैं तो हम बोलते हैं कि एक ही मौर्य साम्राज्य जो था वही हमारे पास चक्रवर्ती हुआ है, जो कि सब पूरे हिमालय से लेकर समुद्र घाटी, मतलब ऊपर से लेकर नीचे तक पूरे तरीके से भारत के ऊपर, अखंड भारत के ऊपर कब्जा हुआ था, या फिर कह लो राज्य चल रहे थे। ओके, अब बात करते हैं लैंग्वेज की। तो लैंग्वेज बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। यहाँ पर वैरायटी ऑफ लैंग्वेज है। गुजराती लोग गुजराती बोलते हैं, महाराष्ट्र, महाराष्ट्र के लोग मराठी बोलते हैं, तमिल वाले तमिल बोलते हैं, तेलुगु वाले तेलुगु बोलते हैं, कर्नाटक कन्नड़ बोलते हैं, मलयालम मल, मल, जो मलयालम लोग हैं मलयाली बोल, मलयालम लैंग्वेज बोलते हैं, बंगाल बंगाली बोलते हैं, बिहारी वाले बिहारी बोलते हैं, यूपी यूपीआई नहीं बोलते, वो हिंदी बोलते हैं, हरियाणा हरियाणवी बोलते हैं, पंजाब पंजाबी बोलते हैं, ठीक है, कश्मीर वाले कश्मीरी बोलते हैं, मतलब उड़िया वाले उड़िया बोलते हैं, मध्य प्रदेश वाले जो भी बोलते होंगे मुझे नहीं पता। तो वैरायटी ऑफ लैंग्वेजेस है। लेकिन एक पॉइंट ऐसा है जब हमारे पास देश में सिर्फ और सिर्फ एक ही लैंग्वेज हुआ करती थी और वो लैंग्वेज हिंदी नहीं थी। क्योंकि हिंदी की अगर बात करें तो हिंदी एक ऐसी लैंग्वेज है जो कि सेवनटीन सेंचुरी में आई थी, इससे पहले हम लोग हिंदी नहीं बोलते थे। हिंदी राष्ट्रभाषा है अभी फ़िलहाल, लेकिन उस वक्त नहीं थी। और सेवनटीन सेंचुरी अगर कोई गौर दे तो ये हमारा मेडाइवल India का पार्ट है। तो Ancient History की बात हो रही है तो हिंदी की तो जिक्र नहीं आएगा, हिंदी जैसा कोई उस वक्त था ही नहीं, तो हिंदी को हटा देते हैं। वो लैंग्वेज जो कि हर जगह प्रसिद्ध थी वो थी प्राकृत। अभी कोई बोलेगा संस्कृत, नहीं, संस्कृत बाद में आई, ये थी हमारी सबसे पहली लैंग्वेज। संस्कृत कब आई? संस्कृत आई थी हमारे गुप्ता एज के वक्त, ठीक है, उससे पहले संस्कृत नहीं हुआ करती थी, संस्कृत आई थी गुप्ता एज के वक्त। यहाँ पर कहाँ गए, हाँ, इस जगह पे, इस एज पे, उसके बारे में चर्चा होगी अगले वीडियो या फिर उसके अगले वीडियो के अंदर, ठीक है। लेकिन फर्स्ट लैंग्वेज हमारे पास प्राकृत ही थी, मौर्य साम्राज्य तक यही लैंग्वेज चली थी। अंतकाल से लेकर मौर्य साम्राज्य जब तक आया तब तक हमारे पास कौन सी लैंग्वेज थी? प्राकृत थी। संस्कृत बाद में आई। संस्कृत कब आई थी? आई थी जब आई थी वो बताएंगे, जब गुप्ता एज आया था ना तभी आई थी। उसी समय हमारे पास ऋग्वेद का निर्माण भी होना शुरू हुआ था। क्या पॉइंट क्लियर है? लैंग्वेज हमारे सबसे पहले कौन है? प्राकृत है। और हिंदी कब आई थी? सेवनटीन सेंचुरी के अंदर आई थी। ओके, अब फॉरेनर्स का क्या रोल हुआ इस Ancient History के अंदर? देखो फॉरेनर्स का रोल मैंने यहाँ पर भी बताया जब भी डेवलपमेंट कल्चर हुआ कि जैसे ही हमारे पास वैरायटी ऑफ लोग आने लगे हमारा कॉटन लेने के लिए, जब देखा कि अच्छा कोई साम्राज्य इधर भी है, कोई राज्य इधर भी है, चलो देखते हैं इनकी क्या क्या खूबियाँ थी, तो लोगों ने देखना शुरू किया तो इनको सिर्फ और सिर्फ कॉटन नहीं, नहीं मिला, इनके पास हमें इनसे मतलब हमसे इन्हें गोल्ड भी मिला, ये हमें अपना कल्चर देते गए, हम इनसे अपना कल्चर लेते गए, या फिर हम इनको अपना कल्चर देते गए, ठीक है, जैसे कि योगा वगैरह, ये सारी चीज़ें हमने प्रसिद्ध करवाई थी। इन सब के बारे में भी चर्चा आराम से करेंगे जैसे जैसे चैप्टर्स आएंगे। लेकिन फॉरेनर्स का एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल था हमारे Ancient Indian History को बदलने में, या फिर कह लो इसके बारे में सूचना देने में, ठीक है, दोनों वक्त था। उसके बाद फिर लास्ट टॉपिक है जो कि है रेलेवेंस ऑफ पास्ट, यानी कि हम लोग आज के ज़माने में अगर कोई हमें प्रॉब्लम होती है, ठीक है, तो हम क्या करते हैं ना कि अपना पास्ट उठा कर देखते हैं। जैसे कि अगर कभी आप डिप्रेस्ड हो तो आप पढ़ना शुरू कर दो किसकी कहानी, भीमराव अंबेडकर जी की कहानी पढ़ना शुरू कर दो, उनकी जो ऑटोबायोग्राफी है वो पढ़ो, वेटिंग फॉर वीज़ा है शायद, उसे पढ़ो, या फिर जो शिवजी महाराज जो हैं उनके बारे में, वीर शिवाजी राव, उनके बारे में पढ़ना शुरू कर दो। तो इन सारी चीज़ों को अगर आप पढ़ोगे तो आपको पता चलेगा कि हमारा पास्ट कितना ज़्यादा बेहतरीन हुआ है। और जब वो इतने कमाल कर सकते हैं, वो भी एक आम ज़िंदगी, हमसे ज़्यादा खराब बदतर हालत में वो लोग थे, एकदम मतलब बहुत ज़्यादा, ठीक है, तो उससे अगर वो लोग उठ सकते हैं, पूरे देश में अपना नाम रोशन कर सकते हैं, तो हम क्या है, हमारे पास तो फिर भी साधन अवेलेबल है, आपके पास इलेक्ट्रिसिटी है, बहुत कुछ है, एसी वगैरह, गर्मी लगेगी तो एसी है, ठंड लगेगी तो हीटर है, लेकिन उस समय में क्या था, कुछ नहीं था। लेकिन फिर भी वो लोग अपने इन सारी चीज़ों को, एक्सटर्नल फैक्टर्स को अफेक्ट ना करते हुए अपने आप को पूरे देश भर में प्रसिद्ध करवाए हैं, अपने देश के लिए लड़ाई की है। तो अगर मोटिवेशन चाहिए तो अपने पास्ट को उठा कर देखो, इसलिए Ancient History के बारे में पढ़ेंगे। और फिर अगर ये जो कोर्स है अगर वो सक्सेसफुल हुआ तो हम जाकर मेडाइवल हिस्ट्री के बारे में लाएंगे, सतीश चंद्र जी की जो बुक है क्लास इलेवेंथ की, उसे कंप्लीट करेंगे। उसके बाद फिर मॉडर्न हिस्ट्री भी लाएंगे अगर वो भी सक्सेसफुल हुआ, जो कि बिपिन चंद्र जी की बुक है, ठीक है। एक बार देख लेते हैं कोई और टॉपिक। हाँ, एक टॉपिक है जो कि मिस हुआ है कास्ट सिस्टम के बारे में। कास्ट सिस्टम का जो ओरिजिन था वो नॉर्थ India से हुआ था, जिसके कारण साउथ वाले और साथ ही साथ जो क्रिश्चियन और मुस्लिम जो धर्म आए थे, इस्लामिक वाले, वो भी बहुत ज़्यादा अफेक्ट हुए थे हमारे कास्ट सिस्टम की वजह से, क्योंकि इसका जन्म जो है वो नॉर्थ India में हुआ था। उसके साथ साथ जो एपिक्स है हमारे पास, रामायण और महाभारत, इनके बारे में भी चर्चा या फिर कह लो इन सब चीज़ों के जो रामायण है और जो महाभारत है, इसकी ओरिजिन क्या थी, सच था कि झूठ था, राम जी थे कि नहीं थे, कृष्ण भगवान जी थे कि नहीं थे, नारायण का अवतार वो थे कि नहीं थे, इन सब के बारे में भी चर्चा हमें Ancient History के अंदर ही मिलता है और इसके बारे में भी चर्चा करेंगे विस्तार रूप से अगले वीडियोस के अंदर। So till then keep learning, keep smiling. I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी।